हेलो दोस्तों, Zero Lab में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं यहाँ पे आपको एलईडी ड्राइवर सर्किट के बारे में बताऊंगा कि ये दो अलग अलग तरह के ड्राइवर सर्किट हैं और इन दोनों में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे आप देखेंगे कि एक कैपेसिटर ड्रॉपर का ड्राइवर सर्किट है और एक ही हमारा आईसी, जो ड्राइवर आईसी होती है, ड्राइवर आईसी बेस्ड हमारा ये एलईडी ड्राइवर सर्किट है। दोनों ही एलईडी ड्राइवर सर्किट जो है अच्छी ब्रांडेड कंपनियां यूज करती हैं। इस तरीके का जो एलईडी ड्राइवर आईसी बेस्ड हमारा ड्राइवर सर्किट है और ये पीएफ ड्राइवर बेस्ड सर्किट है, ये दोनों ही सर्किट अपनी जगह पे ठीक हैं, लेकिन इसमें हम बात करेंगे कि जो बेस्ट है वो कौन है। तो यहाँ पे जो पीएफ ड्रॉपर सर्किट है, इस ड्रॉपर सर्किट का एक्सप्लेनेशन का मैंने एक वीडियो बनाया था, अगर आपने नहीं देखा है तो वो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस तरीके के आईसी बेस्ड ड्राइवर सर्किट जो है ये हमारा कैसे काम करता है, इसका भी हमारा एक लिंक है वीडियो का, मैंने पहले ही बना दिया है, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे चेक कर सकते हैं ये कैसे काम करता है। तो दोनों ही ड्राइवर सर्किट की बात करेंगे हम। तो यहाँ पे जो दोनों ड्राइवर सर्किट हैं, ये ड्राइवर सर्किट एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। यहाँ पे हमारी जो एलईडी होती है एमपीसीबी में जो ये smd LEDs लगी हैं, ये एलईडी जो है इनको कांस्टेंट करंट चाहिए। कांस्टेंट करंट का मतलब करंट को हम मेजर करते हैं एम्पियर में, वोल्टेज की बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे वोल्ट की बात नहीं हो रही, यहाँ पे हो रही है एम्पियर की बात। जो कांस्टेंट एम्पियर इनको चाहिए, ये मिली एम्पियर में वर्क करती हैं। तो मिली एम्पियर जो इनको कांस्टेंट मिली एम्पियर चाहिए, वो मिली एम्पियर से अगर जरा भी ज्यादा होगा तो हमारी एलईडी जो है वो बर्न हो जाएगी, खराब हो जाएगी। और अगर उससे कम मिलेगा तो ये उतना अच्छा जो इंटेंसिटी, लाइट की इंटेंसिटी है वो नहीं देंगी, उतना अच्छा ग्लो नहीं करेंगी। तो दोनों ही कंडीशंस हैं हमारी। तो यहाँ पे एलईडी ड्राइवर आईसी युक्त जो हमारा ड्राइवर है ये ज्यादा बेहतर है, क्योंकि ये हमारा कांस्टेंट करंट प्रोवाइड करता है हमारे एमपीसीबी की एलईडी को। तो अगर हमारी LED bulb जो है वो 9 वाट का है तो 9 वाट के हिसाब से इसमें एलईडीज लगी हैं, तो उसमें कांस्टेंट करंट जाएगा, जिससे हमारी जो एलईडी जो बल्ब है वो पर्याप्त इंटेंसिटी के साथ ग्लो करेगा। जबकि हमारा जो ये पीएफ ड्रॉपर सर्किट है, जो पीएफ ड्रॉपर ड्राइवर सर्किट है, इस ड्रॉपर ड्राइवर सर्किट में ऐसा नहीं है। अगर यहाँ पे वोल्टेज अच्छा आ रहा है, वोल्टेज ज्यादा आ रहा है, तो हमारी एलईडीज थोड़ी ज्यादा ग्लो करेंगी, जबकि अगर वोल्टेज कम आ रहा है तो ये हमारी एलईडीज कुछ धीमे ग्लो करेंगी। और दूसरी चीज, यहाँ पे जो हम ये एलईडी ड्राइवर आईसी युक्त जो हमारा ड्राइवर सर्किट होता है, इसमें एलईडीज की संख्या कम लगती है हमें, जबकि इसमें हमें थोड़ी एक्स्ट्रा एलईडीज लगानी पड़ती हैं। अगर हमें 9 वाट का LED bulb है तो हमें इसमें एक एक वाट की 9 या 10 एलईडीज हम लगा सकते हैं, जबकि अगर इसको हमें 9 वाट का एलईडी ड्राइवर पीएफ वाला ड्राइवर सर्किट है, इसमें अगर हमें एलईडीज लगानी है तो यहाँ पे हमें 9-10 से काम नहीं चलेगा, यहाँ पे हमें ज्यादा संख्या में लगानी पड़ेंगी एलईडीज। तो ये डिफरेंस है। अगर यहाँ पे अगर हम सोचें कि हम अपने LED bulb को इस तरीके के ड्राइवर सर्किट वाला बल्ब हम बनाएं और उसको हम यूज करें तो वो हमें सस्ता पड़ेगा, तो ऐसा नहीं है। आपको यहाँ पे एलईडीज की संख्या जो है वो बढ़ानी पड़ेगी। और यहाँ पे हाई पावर एलईडीज जो होती हैं, जिस तरीके की ये एलईडीज हैं, ये इसमें उतना अच्छा काम नहीं करती हैं पीएफ ड्रॉपर सर्किट में। तो ये एक उतना अच्छा काम नहीं करता है, जबकि हमारा जो एलईडी ड्राइवर आईसी युक्त जो ड्राइवर सर्किट होता है ये ज्यादा बेस्ट होता है। और दूसरी चीज, ये होती है कि हमारा जो पीएफ ड्रॉपर सर्किट है इसको रिपेयर करना आसान होता है, इसमें ज़्यादा कंपोनेंट्स नहीं लगे हुए हैं, बहुत कम कंपोनेंट्स लगे होते हैं। जबकि हमारी जो ड्राइवर आईसी युक्त ड्राइवर सर्किट है इसमें काफ़ी सारे कंपोनेंट्स आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे काफ़ी सारे कंपोनेंट्स लगे हैं जिनको हमें रिप्लेस करना होता है। और ये थोड़ा जटिल हो जाता है कि इसमें कौन सा खराब है ये चेक करना थोड़ा जटिल हो जाता है, लेकिन इसमें कोई उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। मैंने वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, आप उनको देख लेंगे तो आप बहुत आसानी से इसको रिपेयर कर पाएंगे। इसमें ज़्यादा जटिलता नहीं है। जो आप इस तरह के ड्राइवर सर्किट जब रिपेयर करते हैं तो इसमें आप नॉर्मली जो कंपोनेंट्स लगे हुए हैं यहाँ पे, ये अगर आप चेक कर लेंगे और ये अगर खराब नहीं है और अगर कमी हमें नहीं समझ में आ रही है कि क्या कमी है, तो बस इसमें मेन जो कमी आती है वो हमारी ड्राइवर आईसी की कमी आती है। ज़्यादातर हमारी जो फॉल्ट है वो अगर यहाँ से क्लियर नहीं हो रही है तो सीधे हमको ड्राइवर आईसी रिप्लेस करनी होती है। तो इस तरीके से आप ये एलईडी ड्राइवर सर्किट अगर यूज करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और हमारा जो ये ड्राइवर सर्किट है ये वोल्टेज पे डिपेंड है। वोल्टेज अगर अच्छा आ रहा है तो एम्पियर जो मिली एम्पियर्स प्रोवाइड होते हैं हमारे एमपीसीबी के एलईडीज को, वो अच्छे मिली एम्पियर्स मिलते हैं तो अच्छा ग्लो करती है। दूसरी चीज, अगर वोल्टेज ज़्यादा आ जाता है एक रेंज से ज़्यादा, तो हमारा ये पीएफ ड्रॉपर ड्राइवर सर्किट है ये थोड़ा करंट ज़्यादा निकालने लगता है, जिससे कि हमारी एमपीसीबी के एलईडीज बर्न हो जाती हैं, खराब हो जाती हैं। तो ये कमी है हमारे पीएफ ड्रॉपर ड्राइवर सर्किट में, जबकि हमारा जो IC based LED driver circuit है इसमें ये कमी नहीं है। अगर वोल्टेज ज़्यादा भी आ जाता है तो ये बैलेंस करता है, क्योंकि ड्राइवर आईसी उसी हिसाब से स्विचिंग करने लगती है, कम स्विचिंग करेगी। अगर हमारा जो भी वोल्टेज कम ज़्यादा हो रहा है उसके हिसाब से स्विचिंग जो है आईसी की वो उसी के हिसाब से होती है, तो उस हिसाब से हमारी जो एमपीसीबी में एलईडीज हैं उनको एक निश्चित करंट ही प्रोवाइड होता है, तो यहाँ पे जलने के चांसेस कम होते हैं, खराब होने के चांसेस कम होते हैं, जबकि इस तरीके के एलईडी ड्राइवर सर्किट में खराब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और मैं अभी एक वीडियो और अपलोड करने वाला हूं जिसमें मैं सारे कंपोनेंट्स जो हैं हमारे LED bulb का ड्राइवर सर्किट अगर हम बनाना चाहें तो डिजाइनिंग का मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा जल्द ही, कि हम खुद से अपना एलईडी ड्राइवर सर्किट कैसे डिजाइन करेंगे और ये सारे कंपोनेंट्स हमें उसमें कम से कम कंपोनेंट्स हमें कौन कौन से लगाने हैं कि हमारा जो एलईडी ड्राइवर सर्किट है वो कम से कम कंपोनेंट्स में बन जाए। आईसी ड्राइवर सर्किट हमें कम से कम कंपोनेंट्स में कैसे बनाएंगे और ड्राइवर सर्किट की डिजाइनिंग कैसे करेंगे, इसकी जो पीसीबी है पीसीबी की डिजाइनिंग पे मैं एक वीडियो जल्द ही अपलोड करूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.